Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, आप सभी थंबनेल को देखकर आज के टॉपिक को तो जान गए होंगे कि आज का टॉपिक रहने वाला है कि जो NTA NET का हिंदी का हिंदी विषय का कट ऑफ कितना रहने वाला है, चाहे NET हो गया या फिर JRF हो गया। तो ठीक है, पहले हम आपको दिखाएंगे कि जो पहली परीक्षाएं हुई थी उसमें कितनी कितनी कट ऑफ रही है। ठीक है, तो देखिएगा जो यहाँ पर है ये जून 2021 में जो परीक्षा हुई थी, जो उसका रिजल्ट निकला था, उसमें देखेंगे हम कितनी कट ऑफ गई थी NET और JRF की। देखिएगा यहाँ पर जो अनरिजर्व की हम बात करें तो उसमें जो परसेंटाइल यहाँ पर अब दिया जाता है, पहले परसेंटेज में आता था, अब परसेंटाइल होता है। ठीक है, तो देखिए जो उस समय परसेंटाइल आया था 2021 में, तो उस समय आया था JRF के लिए। तो देखिएगा उस समय 2021 में अगर जब रिजल्ट निकला था तो JRF का परसेंटाइल कितना रहा था जनरल कैटेगरी के अंतर्गत, तो ये रहा था 99.4741958% और दो सौ एक, दो सौ पचासी कैंडिडेट को यहाँ पर सिलेक्ट किया गया था। तो ये रहा था JRF का, JRF लिख देता हूँ यहाँ पर, ये JRF का है। अगर NET का देखते तो NET का कितना रहा था, तो देखिए NET का रहा था 96.8728344 और 1619 कैंडिडेट्स ने इसे क्रैक किया था। इसी प्रकार से EWS के अंतर्गत हम NET देखेंगे तो 2021 में गया था 91.6489926, ठीक है, और कैंडिडेट थे 488। फिर देखिएगा EWS का जो JRF गया था उस समय, तो यह 98.5594085 परसेंटाइल रहा था उस समय। ठीक है, बाकी OBC का देख लेते हैं। OBC का गया था 91.5774265, ये NET का गया था OBC का। और जो JRF का कितना गया था 98.5153765 परसेंटाइल। SC का देखिएगा, SC का गया था 82.6396253, ये NET का गया था। और SC का ही अगर JRF देखें तो JRF गया था 93.4642189 परसेंट, परसेंट नहीं परसेंटाइल। ST का देखेंगे तो ST का जो NET गया था हिंदी का 2021 में, तो ये 79.228526 परसेंटाइल गया था। और JRF कितना गया था ST का, तो ये गया था 92.576066 परसेंटाइल।
तो ये यहाँ पर मुख्य थे, इनको मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। बाकी आप यहाँ पर अदर कैटेगरी के देख सकते हो। तो 2021 की अगर बात करें हम यहाँ पर, तो ये 2021 जून के अंतर्गत की कट ऑफ रही है। फिर इसके पश्चात आगे हम देखेंगे अब दिसंबर 2019 में कितना परसेंटाइल या परसेंटेज रहा है उसे देख लेते हैं। तो वर्तमान में तो हमारा जो एनटीए नेट का रिजल्ट रहता है तो ये परसेंटाइल में रहता था, रहता है, ठीक है। शुरुआत में यह उस समय परसेंटेज में रहता था, तो उसको परसेंटेज को भी हम देख लेते हैं। 2019 की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर दिया गया है अनरिजर्व कितना गया है कट ऑफ नेट का, नेट का नहीं जेआरएफ का, तो ये गया है 67.33 परसेंटेज। अगर नेट की बात की जाए तो नेट का गया था 59.33 परसेंटेज। फिर देखिएगा यहाँ पर ईडब्ल्यूएस का कितना गया था 2019 में, तो ये गया था 65.33 परसेंटेज ये गया था जेआरएफ के लिए। अगर नेट की बात करें तो ये नेट के लिए गया था 54.67 परसेंटेज। अगर ओबीसी की बात करें तो उस समय देखिए ओबीसी का जेआरएफ गया था 64.67 परसेंटेज और नेट का गया था 55.33 परसेंटेज। एससी का देखिए जेआरएफ गया था 61.33 परसेंटेज जेआरएफ के लिए और नेट के लिए गया था एससी का 52.00 परसेंटेज। ये उस समय की कट ऑफ रही थी एससी की। अगर एसटी की देखेंगे, एसटी की गई थी उस समय जेआरएफ की 61.33 परसेंटेज और जो नेट की कितनी गई थी एसटी के अंतर्गत, तो ये गई थी 50 परसेंटेज, ठीक है। ये रहा है मूल आंकड़ा यहाँ पर जो आपको शो किया मैंने। इसके पश्चात दो हज़ार इक-, अ, 2019 का तो हो गया। इसके पश्चात एक और लाया हूँ आपके समक्ष, इसका वर्ष नहीं दिया गया है यहाँ पर, ये 2020 का होगा, ठीक है। देखिएगा इसका 2020 में कितना गया था। अनरिजर्व की अगर हम बात करें तो अनरिजर्व की गई थी ये जेआरएफ का 60 परसेंटेज और नेट का कितना गया था 53.33 परसेंटेज। फिर देखिएगा ओबीसी का कितना रहा है, तो ये 57.33 परसेंटेज रहा है और ओबीसी के अंतर्गत नेट नेट का रहा है 49.33 परसेंटेज। एससी का देखिए 54.00 परसेंट रहा है जेआरएफ के लिए और नेट के लिए कितना रहा है 46.67 परसेंटेज। इसके पश्चात एसटी का कितना रहा था जेआरएफ के लिए, तो ये 53.33 परसेंटेज रहा है और नेट के लिए forty four point forty five point three three percentage रहा है। तो ये देखिए ये वाला आंकड़ा सबसे निम्न रहा है। यहाँ पर मुझे इसकी तिथि याद नहीं आ रहा है क्या ये 2020 का ही है या आगे पीछे का है, तो आपको तिथि से ज़्यादा लगाव नहीं है। आप देखिए जो कट ऑफ कितनी कितनी रही है, तो ये यहाँ पर आपके समक्ष रिजल्ट दिया गया है। ये वाला सबसे कम रहा है, शायद उस समय यहाँ पर पेपर काफ़ी हार्ड होगा। तो 2020 में ही मुझे ऐसा ऐसा लग रहा है कि 2020 में पेपर का लेवल थोड़ा हार्ड था। इसके पश्चात यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे आपको कितना कितना स्कोर रखना चाहिए जिससे आपका जेआरएफ इस बार कट क्लियर हो जाएगा। देखिएगा, बात करेंगे जेआरएफ की, तो अगर आप सारे जितने भी फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर को मिलाकर 100 क्वेश्चन को ले लेते हैं, अगर आपके 100 क्वेश्चन ठीक हो जाते हैं तो आप डेफिनेटली जेआरएफ की लाइन में आ जाते हैं। ठीक है, चाहे यहाँ पर मैं जनरल की बात करूँ, अगर ईडब्ल्यूएस की बात करूँ तो अगर आपके ईडब्ल्यूएस में 90 के अराउंड क्वेश्चन ठीक है तो आप आराम से जेआरएफ ले लेंगे। अगर आपको मैं ओबीसी के अंतर्गत लूँ तो 90 ही मान के चलिए, 90 क्वेश्चन अगर आपके ठीक होते हैं तो भी आप यहाँ पर जेआरएफ ले लेंगे। ठीक है, जनरल वालों के लिए 100 या इससे थोड़े से ज़्यादा 110 या 105 के 105 देखिए जनरल वालों के लिए कहता हूँ 105 से 110 के बीच में अगर आपके क्वेश्चन ठीक बन रहे हैं तो आप आराम से जेआरएफ ले लेंगे, आपको कोई टेंशन करने की बात नहीं होगी। अगर आप 90 से लेकर 100 तक क्वेश्चन ले रहे हैं तो आपका ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत जेआरएफ हो ही जाएगा। अगर एससी और एसटी की बात करें, इसके लिए आपको 85 क्वेश्चन से लेकर 90 तक लेने हैं तो आपका यहाँ पर इसके अंतर्गत भी जेआरएफ हो जाएगा। इतने इतने क्वेश्चन अगर आप लेते हैं तो यहाँ पर आपका जेआरएफ अवश्य हो ही जाएगा। फिर देखिए यहाँ पर अगर हम नेट की बात करें तो जनरल की बात करें तो अगर आपके 90 के आसपास या इससे थोड़े ज़्यादा क्वेश्चन बन रहे हैं तो आप नेट के लिए पूरी तरह से सेफ हैं जनरल के अंतर्गत।
फिर देखिए ए डब्ल्यू एस और ओ बी सी बात की बात करते हैं तो 85 या 85 से ज़्यादा आपके बनते हैं तो आप नेट के लिए ए डब्ल्यू एस और ओ बी सी के अंतर्गत सेफ जोन में माने जा सकते हैं। फिर 80 या इससे ऊपर नीचे किसी का बनता है तो वो एस सी और एस टी के अंतर्गत नेट क्रैक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको सभी श्रेणी के अंतर्गत क्या-क्या रहने की संभावना है और पहले कितनी रही है वो भी बता दिया, नेट का भी बता दिया यहाँ पर आपको और जेआरएफ का भी आपको बता दिया। तो यहाँ तक देखिए जितने भी मूल्यांकन किए हैं उसी के आधार पर ये पूर्णतः सही बैठता है मूल्यांकन जो हमारे द्वारा किया गया है। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप आपसे अलविदा ले लेते हैं। धन्यवाद।